सनातन धर्म में Akshay Tritiya का विशेष महत्व बताया गया है और वहीं राजधानी रायपुर के ज्योतिषाचार्य पंडित मनोज शुक्ला ने बताया कि इस दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो आइए सीधे हम ज्योतिषाचार्य पंडित मनोज शुक्ला से जानेंगे कि Akshay Tritiya के दिन किस विधि विधान से पूजा करनी चाहिए, क्या हमें करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए।
Akshay Tritiya जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, तृतीया तिथि हो और उस दिन किया गया कार्य अक्षय हो, अर्थात जिसका क्षय न हो, उसको Akshay Tritiya के नाम से जानी जाती है। यह Akshay Tritiya का पर्व जो है वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की जो तृतीया तिथि है उस दिन मनाई जाती है। हमारे शास्त्रों पुराणों के अनुसार इसी तिथि को सतयुग का प्रारंभ हुआ था और त्रेता युग का आरंभ हुआ था, इसलिए इसे युगादि तिथि के भी नाम से जानते हैं। इसी दिन भगवान विष्णु के एक अवतार भगवान परशुराम जी का इसी दिन अवतरण हुआ था, इसलिए इनको भगवान परशुराम के अवतार के रूप में भी मनाई जाती है। और इस तिथि को विशेष करके कोई भी किया गया कार्य, चाहे वो पुण्य का कार्य हो, समाज सेवा का कार्य हो, धर्म का कार्य हो, वह किया हुआ कार्य अक्षय हो जाता है। इसलिए इस दिन ध्यान रखना चाहिए कि कोई ऐसा पाप कार्य न कर्म न हो, अशुभ कर्म न हो, हमारे हाथ से बुरा ऐसा कोई कार्य न हो जिसका भी कई गुणा फल हमको भुगतना पड़े। इसी कारण आज के दिन लोग जो है Akshay Tritiya को दिन ही घट दान करते हैं, क्योंकि गर्मी का दिन रहता है। शीतल जल वाला घट प्रदान करने से पूरे जीवन में शीतलता आती है। और इस तरह से लोग Akshay Tritiya के दिन विशेष करके दान पुण्य कर्म करते हैं, शिव जी में जल चढ़ाते हैं। और इसी दिन से ब्राह्मणों को, संतों को, बहू बेटियों को इत्यादि इत्यादि इसी दिन से जो सत्तू दान है, पंखा दान है, आम का है, इत्यादि इत्यादि दान इसी दिन करते हैं। इसीलिए Akshay Tritiya का पर्व विशेष करके हमारे छत्तीसगढ़ की प्रथा परंपरा में गुड्डे गुड़िए को विवाह भी इसी दिन की जाती है। इसका सीधा सीधा तात्पर्य यही रहता है कि हमारे जो छोटे बच्चे हैं वो हमारी संस्कृति, सभ्यता और प्रथा परंपरा से अवगत हो सके। इसलिए हमारे छत्तीसगढ़ के जितने गरीब किसान भाई हैं या ग्रामीण क्षेत्र के रहने वाले लोग हैं, वो सब जो है अपने घर में मंडप गड़ा करके बच्चों को इस दिन गुड्डा गुड़िया को विवाह को समझाते हैं।